नाउ अभी हमने नाउन सीखा। Now next is next is pronoun P R O N O U N pronoun ठीक है? What is pronoun pronoun क्या है? देखिए, संज्ञा के स्थान पे, इसे हिंदी में कहते हैं संज्ञा, नाउन के स्थान पे या संज्ञा के स्थान में आने वाले शब्द को प्रोनाउन कहते हैं। देखिए, यहाँ पे एक ध्यान दीजिए, ही मीन्स वह, राम मीन्स ये राम है, ही मीन्स वह। मैं इसका एक एग्जाम्पल यहाँ बना के रखी हूँ। Ram is eating, Ram is means है, ईटिंग मीन्स खा रहा। तो आपको कुछ भी नहीं करना, इसमें से पूछना है नाउन कहाँ है, तो नाउन राम है, क्योंकि एक नाम है, ठीक है। अब नेक्स्ट है संज्ञा के स्थान पे आने वाले शब्द को प्रोनाउन कहते हैं। तो देखिए मैंने इसी सेम सेंटेंस में यहाँ लिखा ही, ही is eating, यानी संज्ञा के स्थान पे कौन सा शब्द आया, ही, ही मीन्स वह, is means है, ईटिंग मीन्स खा रहा, ईट मीन्स खाना, I N G means रहा है, तो वह खा रहा है। अगर यहाँ पे she is eating, वह खा रही है, अगर शी की जगह कोई नाम होता तो वो नाम होता, जैसे सीता is eating, Sita खा रही है। तो आपको अभी मैं शॉर्ट में सिर्फ बताना चाहती हूँ कि प्रोनाउन क्या है। तो यहाँ पे देखिए प्रोनाउन के वर्ड है, याद करिए, ही मीन्स वह, his means उसका, सी मीन्स वह, हर मीन्स उसका, it means वह, it's means इसका। अगर कोई जानवर हो तो उसके लिए हम इट लगाते हैं, it means वह। Cow, this is a cow, it has four legs, इसके चार लेग होते हैं। Its colour is brown, इसका कलर ब्राउन है। It means वह, it's means उसका। You means तुम, your means तुम्हारा, I means मैं, माई मीन्स मेरा, when means कब और when means जब भी होता है, ठीक है। जैसे when are you coming, तुम कब आ रहे हो। You are coming when my parents are come will meet, तुम जब आ रहे हो जब मेरे पेरेंट्स मिलेंगे। When will you come, when our parents will meet. कुछ मतलब इसमें जब हमारे पेरेंट्स मिलेंगे तब आप आओगे। You will come when our parents will come, you तब, तुम तब आओ जब तुम हमारे पेरेंट्स आएंगे। वेयर मीन्स कहाँ और वेयर मीन्स जहाँ भी होता है। Who means कौन, हुज मीन्स किसका, we means हम, our means हमारा, they means way, there means उनका, this means यह, that means वह, these means ये, those means वे, ठीक है। तो ये सारे सेंटेंस को हम प्रोनाउन कहते हैं। अब उनका यूज़ वो तो मैं बाद में आपको जब क्लासेस स्टार्ट होंगे तो बोलूँगी। Now next है वर्ब। बस हमें पहचानना है कि इसे क्या कहते हैं, वर्ब। तो इस बार ओरल में आपको मैं पूछूंगी, नाउन के वर्ड्स पढ़ना है आपको, ये रीड करना है और इसमें से कुछ नाम ही आप रीड करोगे, फाइव सिक्स नेम्स रीड करके मुझे सुनाओगे। प्रोनाउन वर्ड्स, तो सम प्रोनाउंस वर्ड्स आपको जितने भी रीड करने हैं आप रीड करके मुझे सुनाओगे, ठीक है। आपके रीडिंग पे आपको मार्क्स मिलेंगे। वर्ब, वर्ब मीन्स होता है कार्य, वर्ब मीन्स कार्य। अब वर्ब क्या होता है, जैसे कि ईट मीन्स खाना, ड्रिंक मीन्स पीना, स्लीप मीन्स सोना, तो यहाँ पे कार्य का नाम है। थिंक मीन्स सोन सोचना, रीड मीन्स पढ़ना, राइट मीन्स लिखना। वर्ब को हिंदी में कहते हैं क्रिया। क्रिया मीन्स कार्य। तो ईट मीन्स खाना और यहाँ पे क्राई मीन्स रोना, फ्लाई मीन्स हंसना। तो इसमें मैं पूछूँगी वर्ब के फाइव वर्ड्स बोलिए या फिर जितने भी आप रीड कर सकते हो, आप यहाँ पे लिख, इतने जो लिखे हुए इतने भी रीड कर दोगे तो मेरे लिए सफिशिएंट है। आपको इस बार मार्क्स नाउन, प्रोनाउन और वर्ब के ओरल में मिलेगा। आपको ये प्रोजेक्ट है, आपको ये रीड करना है और मुझे बोलना है, आपको ऑडियो सेंड करना है। एडवर्ब, अब एडवर्ब क्या होता है? जैसे वर्ब, अब इससे इस पे आप कंफ्यूज हो जाओगे, मैं ये छोड़ रही हूँ, बट एक बार पेरेंट्स समझ लें। जैसे वर्ब होता है, वर्ब को जब एक्सप्लेन किया जाता है तो उसे कहा जाता है एडवर्ब। जैसे ईट, राम ईट, राम खाता है। राम कैसे खाता है? राम ईट फास्ट, राम जल्दी जल्दी खाता है। राम ईट स्लो, राम धीरे धीरे खाता है। तो जब हमारे वर्ब को एक्सप्लेन किया जाता है, जब हमें क्रिया को एक्सप्लेन किया जाता है तो उसे एडवर्ब कहते हैं। Now adjective, adjective क्या है? जब नाउन को एक्सप्लेन किया जाता है तब एडजेक्टिव कहा जाता है। जैसे राम is long, Ram लंबा है। मोहन is short, Mohan छोटा है। राम is short, Ram छोटा है। तो यहाँ पे नाउन को एक्सप्लेन किया गया है, नाउन के बारे में बताया गया है तो उसे एडजेक्टिव कहते हैं। जैसे आप लोगों को चैप्टर में एडजेक्टिव दिया था तो उस एडजेक्टिव को मैंने क्लियर किया। देखिए uncle, my uncle is thin, मेरे अंकल पतले हैं। My uncle is fat, मेरे अंकल मोटे हैं। यहाँ पे देखिए एडजेक्टिव होता क्या है, जैसे मैंगो ले लीजिए, मेरे पास चार मैंगो है तो मैंगो नाउन है, मैंगो कितने हैं? चार है, तो चार हो जाएगा एडजेक्टिव। मैंगो पीला है तो पीला एडजेक्टिव है। मैंगो बड़ा है तो मैंगो एडजेक्टिव है, बड़ा एडजेक्टिव है। मैंगो छोटा है तो छोटा भी एडजेक्टिव है। यानी नाउन के बारे में जो भी बताया जा रहा है वो एडजेक्टिव है। और एडवर्ब में क्या हो रहा है, वर्ब के बारे में जो भी बताया जा रहा है वो एडवर्ब है। इसे क्लियर कीजिए, वर्ब के बारे में जो बताया जाएगा वो एडवर्ब है, नाउन के बारे में जो बताया जाएगा वो एडजेक्टिव है। ठीक है, चलिए यहाँ पे एग्जांपल देखते हैं। Ram is eating, Ram noun है, is means है, ईटिंग मीन्स खा रहा है, इसे हेल्पिंग वर्ब कहते हैं। बस आप लोग वीडियो ध्यान से देखिए, पेरेंट्स इसे आपको प्रैक्टिस कराना है। राम is eating, Ram खा रहा है। He is eating, वह खा रहा है, तो राम के जगह ही आया है और ईटिंग वर्ब है। अब अब मैं इसमें पूछती हूँ, नाउन क्या है? राम। प्रोनाउन क्या है? ही, she. Eating क्या है? वर्ब। ठीक है, राम is tall, toll क्या है? टॉल। राम नाउन है, नाउन कैसा है? टॉल है। He is short, तो ही नाउन और प्रोनाउन दोनों को ये कर सकते, एक्सप्लेन कर सकते। He is short, तो ये हो जाएगा शॉर्ट भी हो जाएगा एडजेक्टिव। नाउन और प्रोनाउन कैसे हैं उसे कहते हैं एडजेक्टिव।